हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज। दोस्तों, जैसे कि हमारी हरियाणा सामान्य ज्ञान की सीरीज चल रही थी और 82 पार्ट दोस्तों हमने अपडेट कर दिए हैं। वो पार्ट दोस्तों प्लेलिस्ट बना दी है, वहां से आप देख सकते हो। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन लिंक से आप सारे के सारे पार्ट जो पीडीएफ है उनकी वो भी डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचते रहे। बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक छोटा सा लाइक जरूर कर दें और इस टाइप के क्वेश्चन में आपका क्या स्कोर होता है आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, कितने आपके क्वेश्चन गलत होते हैं। वैसे दोस्तों वेरी हार्ड लेवल जो है हम आपके लिए क्वेश्चन लेके आ रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, निम्न में कौन सी रचना अल्ताफ हुसैन की नहीं है? क्वेश्चन पूछा गया है अल्ताफ हुसैन की नहीं है, यहां नोट करने वाली बात है, नहीं है। राइट ऑप्शन इसका है हमारा सी, नजाकत गालिब जो है वो अल्ताफ हुसैन की रचना नहीं है। बाकी यादगार गालिब, नज्म हाली और मुकातिब हाली जो है इनकी रचना है। ये रचना जो है वो अल्ताफ हुसैन हाली की नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष आम का मेला सबसे पहले पिंजौर में आयोजित किया गया? यानी दोस्तों आम का मेला फेमस जो पिंजौर में लगता है। राइट ऑप्शन इसका है हमारा बी, 1992 के अंदर जो है आम का मेला सबसे पहले जो है पिंजौर के अंदर आयोजित किया गया था, जो अब भी काफी फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, डिगल के शिवालय का निर्माण किसने करवाया था? डिगल के शिवालय दोस्तों जो पहले रोहतक में था फिर झज्जर के अंदर हो जाता है, तो यहां से भी क्वेश्चन उठाया जाता है। तो राइट ऑप्शन इसका है हमारा सी, धनीराम। दोस्तों साहूकार एक धनीराम था जिसने जो है डिगल के शिवालय का निर्माण करवाया था। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हरियाणा खेती पत्रिका का संबंध है। हरियाणा खेती दोस्तों एक पत्रिका है, उसका संबंध किससे है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन हमारा डी, हिसार से। हिसार से दोस्तों इसका हरियाणा खेती का जो है एक यूनिवर्सिटी है, वहां से इसका चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय, वहां से इसका संबंध जो है जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, द्रोणाचार्य स्टेडियम कहां है? राइट ऑप्शन इसका है हमारा बी, कुरुक्षेत्र के अंदर दोस्तों द्रोणाचार्य स्टेडियम जो है वो स्थित है। दोस्तों हम जल्दी जल्दी आज क्वेश्चन कवर करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना बने। महाभारत के रचयिता वेदव्यास की जन्म स्थली या तप स्थली मानी जाती है, तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा सी, बिलासपुर को जो है महाभारत के रचयिता वेदव्यास है उनकी जो जन्मस्थली जो है वहां से मानी जाती है। यमुनानगर से जुड़ा हुआ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। भारत सरकार ने जिसको राष्ट्रीय महत्व स्मारक घोषित कर दिया, राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा ए, सेंट जेम्स चर्च है। इसको दोस्तों जो भारत सरकार ने जो है राष्ट्रीय महत्व स्मारकों के अंदर इसको ले लिया है, सेंट जेम्स चर्च। दोस्तों करनाल की ये बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिज्ञान शकुंतलम में किसका वर्णन मिलता है? बात की गई है अभिज्ञान शकुंतलम की। राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा ऑप्शन ए, ढूंढवा तीर्थ के अंदर दोस्तों जो है अभिज्ञान शकुंतलम में इसका वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चिश्ती संप्रदाय की स्थापना किसने की थी?
ऑप्शन बी, शेख फरीद ने चिश्ती संप्रदाय की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौंकने वाले हिरण कहां पाए जाते हैं? यानी भौंकने वाले हिरण जो है वो प्रसिद्ध है। ऑप्शन डी, जो कलेस्टर कालेसर दोस्तों वन्य जीव अभयारण्य है उसमें भौंकने वाले हिरण जो है वो पाए जाते हैं। लाल जंगली मुर्गे कहां पाए जाते हैं दोस्तों, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताओगे। ये स्पेशली क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। काबुली बाग का निर्माण पानीपत के किस युद्ध की विजय पर बाबर ने करवाया था? तो ये क्वेश्चन दो बन जाते हैं। बाबर ने जो काबुली बाग का निर्माण किसने करवाया? बाबर ने। और किस युद्ध में करवाया? राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा ए, प्रथम युद्ध की विजय जो है होने पर बाबर ने जो है काबुली बाग का निर्माण पानीपत के अंदर करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बारहवीं शताब्दी के पूर्ण भक्त को किस नाम से जाना है? यानी बारहवीं शताब्दी के जो पूर्ण भक्त थे उनको किस नाम से जाना जाता था या उनका क्या नाम था? राइट ऑप्शन इसका है हमारा ए, चौरंगीनाथ, जिनको पूर्ण भक्त के नाम से जाना जाता था। सर छोटूराम द्वारा मार्केटिंग बोर्ड का गठन कब किया गया? ऑप्शन बी, 1938 को सर छोटूराम के द्वारा मार्केटिंग बोर्ड का गठन किया गया। पिंजौर से जुड़ा स्थल माना जाता है। ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। आम का मेला पिंजौर से जुड़ा हुआ है। विराट की राजधानी जिसको विराट नगर कहा जाता था, मुगल गार्डन दोस्तों जिसको यादवेंद्र गार्डन भी कहा जाता है। तो ये इतने स्थल दोस्तों पिंजौर से जुड़े हुए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का संबंध है बी, हिसार दोस्तों, ठीक है, राखीगढ़ी हिसार सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख स्थल माना जाता है। ग्रामोदय से भारत उदय योजना की शुरुआत कहां से की गई? ऑप्शन डी, हिसार से ग्रामोदय से भारत उदय योजना की शुरुआत की गई थी। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाथी पुनर्वास के अंदर स्थित है। ऑप्शन डी, बसंतौर, ठीक है, हाथी पुनर्वास के अंदर कहां स्थित है? बसंतौर के अंदर, बसंतौर यमुनानगर के अंदर। बाबा मस्तनाथ मेले का आयोजन कौन से माह में? आजकल माह जरूर पूछे जाते हैं दोस्तों, थोड़ा सा कवर करने की हमें सख्त जरूरत है। राइट ऑप्शन इसका है हमारा बी, फरवरी मार्च के अंदर बाबा मस्तनाथ मेले का आयोजन जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सी रचना संत सूरदास की नहीं है? नहीं है पूछा गया दोस्तों, राइट ऑप्शन है इसका हमारा बी, वृत्ति सागर जो रचना है वो संत सूरदास के द्वारा रचित नहीं है। सूर सरावली, सूरसागर और साहित्य लहरी इन्हीं के द्वारा रचित है। बाबर ने काबुली बाग में किसका निर्माण करवाया? राइट ऑप्शन इसका है हमारा डी, एक मस्जिद का बाबर ने जो है काबुली बाग में इसी बाग के अंदर ही एक मस्जिद का निर्माण करवाया था। वह प्रसिद्ध स्थल जो भारत पाक युद्ध में 1965 के दौरान नष्ट हो गया था।
Option A, Saint Paul church दोस्तों 1965 जो भारत पाक युद्ध हुआ था उसमें नष्ट हो गया था। ये दोस्तों हमारा अंबाला के अंदर है और सेंट जेम्स चर्च हमारा जो है वो करनाल से जुड़ा हुआ क्वेश्चन बनता है। तो दोनों क्वेश्चन दोस्तों अलग अलग हैं। कंडी योजना में पौधे लगाने की जो कंडी योजना जो थी वो पौधे लगाने की योजना थी वो कहाँ किससे संबंधित थी? जलोढ़ मैदान से, समतल मैदान से, पहाड़ियों से या शुष्क क्षेत्र से? ऑप्शन सी दोस्तों पहाड़ियां यानी शिवालिक की पहाड़ियां थी, वहां पर कंडी योजना जो है वो पौधे लगाने के लिए चलाई गई थी। उच्च शिवालिक पहाड़ियों की ऊंचाई है ऑप्शन ए 600 मीटर से अधिक। ठीक है दोस्तों, 600 मीटर से अधिक जो है वो उच्च शिवालिक पहाड़ियों की ऊंचाई मानी जाती है। निम्नलिखित में से जगह पर हवाई अड्डा नहीं है, कौन सी जगह पर? राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा डी, पानीपत के अंदर दोस्तों हवाई अड्डा, असैनिक हवाई अड्डा जो है वो नहीं है। बाकी दोस्तों सिरसा, अंबाला और करनाल के अंदर असैनिक हवाई अड्डा स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में हरियाणा का जो राज्यपाल है वो नहीं रहे हैं, नहीं रहे हैं क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों। ऑप्शन सी अमृत कौर जो है वो हरियाणा के राज्यपाल नहीं रहे हैं। बाकी हरचरण सिंह, हरि आनंद बरारी और दोस्तों हमारे सुरजीत सिंह जो है राज्यपाल रह चुके हैं। तो राइट ऑप्शन सी हो जाएगा अमृत कौर। निम्न में कौन राव बहादुर की पद से भी सम्मानित किए गए हैं, किए जा चुके हैं? तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा ए, सर छोटूराम को राव बहादुर के पद से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रेलवे कैरिज तथा वैगन वर्कशॉप की स्थापना कब हुई थी? यमुनानगर की दोस्तों बात की गई है। राइट ऑप्शन इसका रहेगा हमारा ए, 1933 के अंदर दोस्तों रेलवे कैरिज तथा वैगन वर्कशॉप की स्थापना यमुनानगर के अंदर की गई थी। बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिंदी रुबाइयां रचना किसकी है, यानी किससे संबंधित है हिंदी रुबाइयां? राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा बी, उदयभान हंस के द्वारा जो है हिंदी रुबाइयां रचना इनसे संबंधित है, इन्हीं के द्वारा ये प्रकाशित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत में एशिया का सबसे बड़ा कारखाना है कौन सा? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, कौन सा कारखाना जो है वो स्थित है? तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी, दूसरा दोस्तों। ठीक है, पानीपत में एशिया का जो ऑयल रिफाइनरी है, नहीं दोस्तों तेल शोधक कारखाना है, वो जो है एशिया का दूसरा सबसे बड़ा कारखाना पानीपत के अंदर स्थित है, जो पूरे एशिया में प्रसिद्ध है। कैथल से जुड़ा मुख्य स्थल माना जाता है। ऑप्शन डी दोस्तों राइट रहेगा। सभी कपिल मुनि मंदिर, फाल्गु तीर्थ और दोस्तों लव कुश तीर्थ, ये सभी के सभी जो स्थल है वो हमारे कैथल से जुड़े हुए हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर भारत का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक हब या पार्क दोस्तों कहां पर बनाया जा रहा है? राइट ऑप्शन इसका दोस्तों रहेगा हमारा सी, नारनौल के अंदर उत्तर भारत का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक हब जो है वो बनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मेला करनाल में नहीं लगता? नहीं लगता दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है। राइट ऑप्शन इसका है हमारा डी, रामसराय का मेला दोस्तों जो है हमारा करनाल के अंदर नहीं लगता। बाकी दोस्तों सिमरन दास का मेला, परासर का मेला और छड़ियों का मेला, ठीक है दोस्तों, ये सभी के सभी मेले लगते हैं। तो नहीं पूछा गया तो नहीं हमें नोट करने वाली बात यह है कि रामसराय का मेला करनाल में नहीं लगता। नेक्स्ट क्वेश्चन, महेंद्रगढ़ का अटेली क्षेत्र क्यों प्रसिद्ध है? राइट ऑप्शन दोस्तों सी, स्लेट पत्थर के कारण जो है महेंद्रगढ़ का अटेली क्षेत्र प्रसिद्ध है। वैसे दोस्तों महेंद्रगढ़ के खनिजों की बात करें तो सभी के सभी क्षेत्र जो है महेंद्रगढ़ के फेमस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गेट हिसार के दरवाजों में नहीं गिना जाता है? यानी दोस्तों हिसार का गेट नहीं है, ऐसा गेट आपको बताना है। तो राइट ऑप्शन दोस्तों रहेगा इसका हमारा डी, फिरोजा गेट दोस्तों, ठीक है। तलाकी गेट हिसार से है, मोरी गेट और लाहौरी गेट, और एक दोस्तों गेट और है इसका दोस्तों, मतलब फिरोजा जो है वो गेट नहीं है, हिसार फिरोजा नाम से हिसार को जाना जाता था, तो फिरोजा कोई गेट नहीं है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसके अलावा दोस्तों एक गेट नागौरी गेट और है हिसार के अंदर, चार ही गेट हमारे फेमस हैं। कैथल जिला किससे अलग होकर बना था? राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा बी, कुरुक्षेत्र से। कैथल जो है किससे अलग होकर बना है? कुरुक्षेत्र से बना है, यानी कि कुरुक्षेत्र से टूटकर बना है। और आज का दोस्तों हमारा लास्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट, हरियाणा में तात्या टोपे का किला कहाँ है? यानी तात्या टोपे का किला पूछा गया है, किला भी पूछते कह देते हैं, कई बार महल भी कह देते हैं, और कई बार दोस्तों जो है बावड़ी या इस टाइप का शब्द भी ले लिया जाता है। तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों रहेगा हमारा सी, महेंद्रगढ़ के अंदर जो है हरियाणा में तात्या टोपे का जो है एक किला जो है छोटा टाइप बनाया गया है। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। आपका स्कोर इनमें क्या हुआ है, क्वेश्चन का लेवल कैसा है, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए ताकि हम थोड़ा सा लेवल और इंक्रीज कर सकें। तो दोस्तों वीडियो का एक छोटा सा लाइक जरूर कर दें, चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो के अपडेट आप तक पहुंचते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।